अलो दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हूं अपने यूट्यूब चैनल में हम जो अध्याय थी था अंग्रेज साचन का भारती जन जीवन प्रभाव इस चीच को देख रहे थे हम हमने देखा था कि अंग्रेजियों की क्रिसी निती कैसे थी याना कौन कौन सीस्थ आई बं दिवासी रहते थे उनका विद्रू होने लगया क्योंकि ज्यादा ज्यादा पेड़ों की कटाई होने लगी तो फिर उसके बाद एक नाम उभर के आया था बिर्समुंडा का अंधुलन तो इस चीज को हम देख रहे थे उन्होंने कैसे कैसे अपने आंधुलन किया फिर उस असफ घ्रित्व आलोचना करते थे हो ठीक है दोस्तों क्या करते थे उन्हों जो 17 Sindu स्वामी और महाजन जो उनकी जमीं को चीनते थे हैं और उनकी प्रमप्रागत संस्क्रीट का आलूसना करते तो जब आंधोरन फैले लगा तो अंग्रेजुने कठीन का रभाई करने का फैसला कि उन्होंने में 1895 में बिर्सामुंडा की गरिफ्थारी की और दंगी फसाद चार रूप में धूसाल की जगा सुमाई 1897 में जैसे चुटने के बाद बिर्सामुंडा समर्थन जुटाने में गाओं गुमने लगे उन्होंने लोगों उक्साने के लिए प्रमप्रागत प्रतिकों और भाशा कर इस्तमाल कि उन्नीस सों में बिर्ष्टा की मित्ति हो गए ठीक है दोस्तों आरो यह जो आंदोलन था बिर्सामुंडा आंदोलन वो क्या हो गया धी में पड़ गया यह अंदोलन दो माहिने में महत्तपूर था एक पहला अपने विष्टिक सरकार को ऐसे नियम लागू करने के लिए मजबूर कर दिया जिसके जरिये दीकू लोग आदिवासी की जमीन आसानी से कप्चा ना कर स तो क्या हुआ फिर जब यह बिर्सामुंडा की मित्ती हो गई तो फिर उसके पाद अंग्रेचों ने क्या किया जो आदिवासी की जमीन है वो कि कोई आसानी से ना ले सके इसके लिए उन्होंने खानून बनाया फिर दूसरी इसकी एक एक बार फिर जदा दिया कि नियाय का विरोध करने और आप्णियुशिक सासाग के विरोध कि अपने घुश्चे को अभीबहत करने में जंसक्ती जब जल जाती जो सक्छा में उन्होंने अपनी खास रप्रस्मों और संकर्ष की प्रति हो जड़ी इस काम को अंजाम दिया मतलब अपने खास अंधाज में और अपने खास रसमों में वो लोट ने इस चीज को अंजाम उसके बाद देखते हैं तो दुस्ते चान रद बंख आदीवा श्रीफ के वितरू कि क्या होता थैं जब वन्हों की जगे जब जाद से ज़ादानी से उतरा फीजड़ाती लेकर हैं विशों को पुर्वार्त पनेंग जन जात जाथा तर ज च deeply मेंसेत में जाहां जहा जाती अपनी अस्मीद्म कि रक्षा के लिए विशेश तरक तै요 एक दोमान समाने विशेशता है ती क्या विशेशता थी ये यह सबी यह सबी जान विद्रो जन जातियों को अपने निवास छेट्र देखो दूसरा निवास शेट्र भूमी वण आजील परंप्रागत अधिनों अधिकारों को छिन जाने की विद्रो जन जातिया सेमित्हां और संस्क्रीति की रख लग्ष्ण की लेति हुए कि तीसरा विद्रों में नई सासन व्रवेस्था और ब्रिटिस स्वारा थोपे के नियम और कानून के खिलाफ था फिर जन्जाती मुक्ता बाह जगत सासन की प्रवेश को अपने जीवें सैली संस्क्रीटे निवार उत्पन और एक खलल को दूर करना चाहते थे उन्हें क्या करना चाहते थे कि मतलब जो उनकी सैली संस्क्रीटी में जो अंग्रे जो ने खलन किया उसको वह दूर करना चाहते थे फिर उन्हों उलेकनी बात यह है कि मुल्ता जन्जाती की द्वारा आरांबिक वित्रों चैटिसगर के एक एर आदिवास्री भागिदारी ब कि द्रों अलपा विधरों क्या होता हम अलपा विधरों अजमेर शिंग ने किया था जूब वर्क्राण्यु तक एपनी जान बचा के भाक सं बचा सकमई म। ह acept झाली इस विज़ों कि बस्ता मानाठा कोछ चल्यक्त में प्रवेसका आषमान मेला जसके लिँटीज इनसे परल्क भीदोन किसी कि ने किया है आधा करता भी знач partners की विरोज में हुवां ये चैन सीने किया यस पर स्वार्ड की तै केंसी ने दिया अंबुजमान का पूर्ण समर्था था फिर हमारा आठा सासन द्वाला लगाए गए कर को इंकार कर दिया और बस्तर नियांतर इस्थापित करने की कोशिद की तारापुर्विद्रो आता है तारापुर्विद्रो क्या था यह भी संस्कृति को बचाने के था जिमारिया भी सेरकारी में नित्यों को नित्योंतर जन जाती आस्थां को चोड पहुचाने इकली ता और नर बली मतला मतलब कि मार्य जन्जाती लोग अपनी जो हर साल अपने आपको बलीदान कर देरे थे या विद्रों 20 वसुत चुना फिर उसके बाद आया अठारों संतावन का विद्रों अठारों संतावन के विद्रों में दक्ष में बसता दुरू राउने प्रिटिस सेना का जमकर मुकाब्ला कि जमकर मार्य जन्जाती के डोरला उपजन्जाती थे उन्होंने अंजात्य को पूर समयने के पूर फिर कोई विद्रों कोई वित्रों में कौन था है मतलब साल य्थ की कटाई नहीं नहीं हुने दे यह देना चाहते थे प्रथा समाप्त का साल्विक्ष की कटाई बंद रहती है क्या हुआ यह साल्विक्ष को खाटने से रोकने के लिए विद्रो कर रहे थे फिर अंग्रेज फिर जो अधिवासित नहीं ने नारा दिया एक साल्विक्ष के पीछ एक व्यक्ति का से तो फिर इसके बाद या विद्रो आता है गोपी नात कापर दास बस्तर आज के दिवान उठीए उन्होंने जन्जाति के पड़े प्रमाने पर सोसर प्राणा में करें फिर मतलब जो भी आता तो वो क्या करता था बस आदिवाश्यों का सोसर करता था फिर उनका विरोत करने के लिए विविन परकुनों के जन्जाति एक जूट हो गए और राजा के दिवान की बर्थास्ति की अपिल करने लिए यह मांग पूरा नहीं होने पर मतलब 1876 में जग्वर्पुर का घेराव कर दिया राजा की किसी तर अंग्रेजों ने अंग्रेज स अंग्रेジャ got अन फ्राप्रेटिक साथांओं के लिए दिया के भाड़ा लिए आधिक अरे में प्राकितिक संसाथ होनों के उप्यों करदा अधिकार के लिए संघर्ष थे ठीक फिर उसके बाद पेर पौधे उनको आरचित कर दिया कि उनको कोई नहीं काटेगा तो जन्जातियों ने इसका विरोध कर दिया अंग्रेजों ने एक और तो ठीकित रोको लगड़ी काटनी के अनूमती देदी दूसरी जन्जातियों कि दारा बनाएंगे इस सराब को बादन को अवेद खोश सब्सक्राइब कर दिया तो फिर यह आंदोलन प्रारम हो कि फिर विद्रों की नविन सिक्षा परती स्कुलों की संस्क्रिति काकमन के रूप में देखा जाने लगा पुलिस कहते अचाने भूमिकार विद्रों को संक्टित करने के लिए एक और भूमिकाने भाई उस उक्तम सब्सक्राइब करने में सफल रहे विद्रों को अपले लक्ष की प्राप्ति में सफलता नहीं मिली जो मतलब यह भूमिकार विद्रों थी इसको वह आधिवासी सफल नहीं हो फिर सारकार का भी अपनी नीति निर्माम में के मांगों को ध्यान में रखना पड़ा अठारा का माजिक संस्क्रीती जीवन में सच्छिपना करने का अंग्रेज निति ऐसे विद्रों का परिणामता कालांतर में इन विद्रों के आर्थी कारून ने नवीन भारत की नितिनिमा के लिए भी मांग दर सकती हुआ है फिर अंग्रेजों ने भारते संसाधनों का भरपूर्धोन कि उनके कारकानों ने भारत के बाजार में भी माल बेचना था अब क्या हुआ अंग्रेजों ने भारत में जो भी संसादन थे लगटी कोईला पेड़ यह सब जिसना भी है उसका भरपूर दुवान और उसका अधिक सहथी ख्लाब मिल सकते उन दिने धाका कुष्णा कर बनारस लगना वागरा यह सब जगों में वस्त्र उद्यों के प्रमुक केंद्र थे एक अधिक आगे देगतें दोस्तों अंग्रेजों को भारत और एग्लेंड में अपने दूखों के लिए तच्युमान क्या हो सऽकता थी शुराद का निन्मार्स किया विए भारत में रेली हैं चुरुआत की गई इत्रांतिकारी परिवर्ताना तसन चार परिवान के साधनों की विगास से लेश के लोग एक दूसरे से संपर्ख में उन्होंने एक दूसरे की भावना को समझा उन्होंने राश्टिता की भावना बढ़ी और काला । अंचाली आठाश्ट इलिपानभारत में देल ग्राम सुधा प्रालम और डाग ववयस्ता सुधार कारे किये गए फिर उसके बाद शिक्षा परफावन कंपनी सासन की सुรूब होनी के समय भारत प्राचे शिक्षा वेवस्ता प्रचिलित क्या वैस्ता थे प्राचे परवासिों की सरकारी जमीन दान पड़ झान है घोना अंग्रेज़ों न या जमीन से ची लीएं नए न पदती लाकुटा सताफम की इसमें कल्गता में वोट क असापणा में इसने फोर्ट फिलियम簡 बिटिस असकों ने भारत में सिक्षा के विकास के लिए अधार पठाश ने काली की सिक्षा नहीं ते लागों की से मुख्यों इसके मुख्य पर रूप से अंग्रें अंग्रेजी पढ़ना और उसकी महासिक्ता को सासन के पक्ष में करना था राजा राम और जयसे समास सुधारक ने नहीं सिक्षा के समर्तन थे जो अंग्रेज लाना चाह रहे थे उस सिक्षा के क्या थे समर्तन थे उनकी माहना था कि नहीं सिक्षा के भारते ग्यान विज्यान सोगसान समान जञ जनता तो राष्ट आंदुलन को मदद मेलेगी उसके बाद देखते हैं दोस्तों भारत में सिक्छा में का लेकी सिक्छा चातिस गवार्ण में सिक्षा में काले की सिक्षा योजिया केंता ठाथा चौशाट में रापुर में एक मीडिल स्कूल प्रायरम किया गया यह सख सिक्षा वैवस्ता थी जो 20 वर्जों तक बाध हाई स्कूल बना फिर आज हम इसे प्रोपर्शन जैनाराय पांडे सास की बहुत बहुत देशी उच बच्कुमार को सिक्षा दी जाती थी इंगी परिच्छा इंडियन कौसी ऑफ एजुकेशन दिले में संचाली थे विद्यार्थियों को सिक्षा के राइपुल में अठास और अटिस में 36 कर महावित है लेकी स्थापना हों यह सब फिर दोसों बताया गया कि प्रेस का विका स्थापित करने के देश से 1878 में बाहरत के ततकारी वायसराय लाड़ वायसराय लिंटा ने वनाक्लर प्रेस एक्ट पारित किया इससे में प्रसित समाचारपत दा हिंदू दा इंडियन अम नित्वाचारपती का मलाटा के शरी इस प्रकासित होते थे इसे जनता में राष् प्रकासित में ब्रस प्रकासित की जिसका नाम प्रजाही देशित थे हैं इसके अर्थ्रिक शर्याद्र में प्रमुख समाचार प्रता थे इन पत्र प्रतिकाओं में जनता में प्रयाप्त चितना यून जाग रुखता है देखें दोस्तों यह जो पत्र जो समाचार पत्त है इससे क्या होता है जो मतलब जिसकी भावना है जो सही चीज़ है उसको प्रकासित क्या जाता तो चंजल लोगों के पास पहुशता है तो से उनमें चेतना का विकास होता है राष्टी चेतना का विकास हुआ ठीक है दोस्तों धन्यवाद